सब्सक्राइब कीजिए study Gyan चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट GOVERNMENT JOBS के डेली अपडेट्स पाने के लिए।
Hello friends, welcome to our YouTube channel study Gyan. Friend, UPGDS cycle 2 का जो RESULT है वो आ चुका है। बहुत सारे स्टूडेंट्स का उसमें सिलेक्शन हुआ है। तो इसकी जो ज्वाइनिंग प्रोसेस की वीडियो थी वो मैं बना चुका हूँ, तो आप जाकर चैनल पर देख सकते हैं। उस वीडियो पर बहुत सारे स्टूडेंट्स का सवाल आया था कि सर SECURITY BOND क्या होता है और क्यों जमा करना पड़ता है हमको SECURITY BOND, कितने रुपए जमा करना होगा और क्या SECURITY BOND के जो पैसे हैं वो हमें वापस मिलते हैं या नहीं मिलते। तो ये वीडियो उन स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है, तो वीडियो को ज़रा सा भी स्किप मत कीजिएगा, वीडियो को एंड तक देखना। और अगर चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि आपको नई जॉब नोटिफिकेशन तुरंत मिलती रहे। तो चलिए देख दोस्तों देख लेते हैं कि SECURITY BOND होता क्या है। SECURITY BOND आपकी जॉब की जो सिक्योरिटी के लिए लिया जाता है ताकि आप जॉब पर टिके रहें, आप जॉब को जो है बीच में छोड़कर ना जाएँ, इसलिए आपसे सिक्योरिटी जो है ली जाती है, SECURITY AMOUNT जो है वो लिया जाता है। तो दोनों तरफ से जो है प्रॉफिट होता है, जीडीएस को भी प्रॉफिट होता है और जो जॉब करता है उसको भी देने होते हैं ताकि वो जॉब पर जो है टिका रहे, वरना छोटी जॉब मानी जाती है। इसमें आपकी 10 से 12 हज़ार रुपये सैलरी होती है। तो बहुत सारे स्टूडेंट ज्वाइनिंग के बाद जो है जॉब छोड़ देते हैं, जिससे कि जीडीएस को बहुत ज़्यादा जो है नुकसान उठाना पड़ सकता है। तो इसके लिए SECURITY AMOUNT आपसे लिया जाता है ताकि आप जॉब को ना छोड़ें बिना किसी रिज़ाइन दिए हुए या फिर कोई डायरेक्ट ही छोड़ कर चला जाता है। तो इस तरह से जॉब ना छोड़े कोई, तो इसी इसके लिए आपसे सिक्योरिटी जो बॉन्ड वो लिया जाता है। जीडीएस की ज्वाइनिंग कराने तक का जो खर्चा आता है, जीडीएस का भी, जीडीएस जो डिपार्टमेंट होता है उनका भी जो है बहुत सारा खर्च आता है। तो उसी तरीके से खर्चों को भी उनके लिए उसको कम करने के लिए भी SECURITY BOND जो है बहुत ज़रूरी हो जाता है उनकी तरफ से लेना। तो पहले जो SECURITY BOND लिया जाता था वो 10 से पच्चीस हज़ार तक जो है SECURITY BOND था, लेकिन इस साल इसको बढ़ाकर 1 लाख रुपए कर दिया गया है। आपको ज्वाइनिंग के बाद 1 लाख रुपए SECURITY BOND के रूप में देने होंगे जीडीएस को, और उसके बाद आपको ये पैसे वापस मिलते हैं या नहीं मिलते इसके बारे में आप जान लेते हैं। SECURITY BOND के जो पैसे होते हैं जो आप जमा करते हैं जीडीएस के अंदर, वो आपके बिल्कुल सेफ़ होते हैं। जब भी आप जॉब को छोड़ना चाहते हैं, मतलब ऐसे नहीं कि आप डायरेक्टली जॉब को छोड़कर चले जाएँगे और आपको पैसे मिलेंगे, नहीं, आपको प्रॉपर रीज़न देना होगा, रिज़ाइन लेटर आपको प्रोवाइड देना होगा उनको जीडीएस को, उसके बाद आप जॉब छोड़ सकते हैं और जो SECURITY AMOUNT होगा वो आपको वापस मिल, मिल जाता है जॉब छोड़ने के बाद। लेकिन अगर कोई भी ऐसे ही चला गया कि जीडीएस का पैसा लेकर भाग जाते हैं, बहुत सारे स्टूडेंट जो होते हैं जो जॉब करते हैं, तो बहुत सारे जीडीएस को जो है पैसा लेकर भाग जाते हैं या फिर जॉब को छोड़ देते हैं, जिससे जीडीएस को नुकसान हो, तो उस उस कंडीशन में जो है आपको SECURITY BOND का पैसा जो है वो वापस नहीं मिलने वाला है।
तो सिक्योरिटी बॉन्ड जमा करने से पहले आप सोच लीजिए कि इसकी जो सैलरी है वो आपकी दस हज़ार से बारह हज़ार तक हमारी बीपीएम की है और ए बी पी एम की जो सैलरी है वो हमारी बारह हज़ार से चौदह हज़ार तक है। अगर आप जॉब करना ही चाहते हैं तभी आप SECURITY AMOUNT जो है वो जमा करें। इस, इसके अलावा SECURITY AMOUNT आप फ्रेंड्स मैंने आपको बता दिया कि सिक्योरिटी बॉन्ड क्या होता है और वो हमको जमा क्यों करना पड़ता है और वो हमको वापस भी मिल जाता है।
जमा ना।
तो अगर आपका भी कोई और सवाल हो सिक्योरिटी बॉन्ड को लेकर तो इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। इसके अलावा अगर आपका किसी भी जॉब से रिलेटेड कोई भी सवाल हो तो आप इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, उसका सॉल्यूशन आपको ज़रूर मिलेगा। और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। Thank you for watching.